जय Jagannath, मैं शिवानी चक्रवर्ती अपने channel BONG KALING FOOD TALES में आप सबका स्वागत करते हैं।
मैं शंकर चक्रवर्ती।
आज का जो हमारा वीडियो है वो बलराम जयंती स्पेशल है या फिर बलभद्र जन्म स्पेशल है। उड़ीसा में रक्षाबंधन के दिन श्री बलदेव जी की जयंती मनाई जाती है, उनका जन्मोत्सव मनाया जाता है और उसी के ऊपर आज का हमारा वीडियो है। और आज जो भोग की रेसिपी हम लेकर आए हैं वो Jagannath मंदिर में रक्षाबंधन के दिन या फिर प्रभु बलभद्र की जयंती जो है उसी दिन स्पेशल ही ये मंदिर में बनता है और वो भोग लेके आए हैं। और उड़ीसा का जो दूसरा सबसे बड़ा बलभद्र टेम्पल है जहाँ पर भगवान बलभद्र जी मुख्य देवता हैं, वो है केंदुझर का बलदेव जी टेम्पल। वहाँ के मंदिर का जो मुख्य प्रसाद है, अन्न प्रसाद को छोड़ के एक मुख्य प्रसाद है, वो है एक खीर, उसकी रेसिपी हम लेकर आए हैं। तो वो दोनों आज हम बना के दिखाएंगे आपको, ताकि आप प्रभु बलभद्र जी को उनके जन्मदिन पे वो बना के दे सकें। एक Jagannath मंदिर में Jagannath जी, बलभद्र जी और सुभद्रा जी को ये भोग लगता है और दूसरा जो है वो केंदुझर के बलदेव जी टेम्पल में लगता है। तो चलिए पहले हम भोग बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बनाते हैं राखी पूर्णिमा के दिन, जो कि श्रावण पूर्णिमा है और बलराम जी की जयंती भी है और बलराम जी की जयंती के हिसाब से यहाँ पर ज़्यादा उसको मनाया जाता है। तो उसी दिन Jagannath मंदिर में लगने वाला भोग हम बनाएंगे। ये स्पेशल भोग उसी दिन मंदिर में लगता है। आ, उसका नाम है मोंडा पीठा। आप सबको पता होगा कि उड़ीसा में मोंडा पीठा कितना फेमस है, बहुत ही फेमस पीठा है उड़ीसा का। लेकिन ये जो मंडा है जो आज हम बनाने जा रहे हैं, जो Jagannath मंदिर का मंडा है, वो मंडा जो है उड़ीसा के रेगुलर मंडा पीठा से बहुत ज़्यादा अलग है। क्योंकि जो उड़ीसा का जो मंडा है, जो रेगुलर मंडा जिसको हम खाते हैं, फ्राई करके भी खाते हैं, स्टीम करके भी खाते हैं, फ्राई जो होता है वो सूजी से बनता है, रवा से, और जिसको स्टीम किया जाता है वो चावल के आटे से या फिर चावल के बैटर से बनता है। लेकिन मंदिर में जो बनता है मोंडा पीठा वो उड़द दाल की पेस्ट से बनता है। जी हाँ, मंदिर का जो पीठा होता है मोंडा पीठा वो उड़द दाल के पेस्ट से बनता है और ये पीठा कहीं और नहीं बनता। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं इसमें लगता क्या-क्या सामग्री है। यहाँ पर मैंने एक कप उड़द दाल को पीस के, वो पेस्ट मैंने एक कप लिया है, लेकिन ये डेढ़ कप उड़द दाल था, उसको पीस के मैंने एक कप यहाँ पर उड़द दाल लिया है। और ये स्टफिंग है, ये नारियल और गुड़, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च और जायफल। जब हमने लड्डू बनाया था, गुड़ का लड्डू बड़ो कोरा बनाया था, उसमें हमने ये बनाया था, पर मतलब हमने इसको सिर्फ लड्डू ही नहीं बनाया है, वरना प्रोसेस वही है। स्टफिंग बना के रखा है, अगर इसको लड्डू बना देंगे तो लड्डू बन ही जाएगा। गुड़ को अच्छी तरीके से आपको पकाना है सबसे पहले। जब उसका पकने का एक खुशबू आ जाए तो उसमें थोड़ा घी डालना है, उसके बाद ग्रेटेड कोकोनट डालनी है, उसके बाद लौंग, इलायची, जायफल और काली मिर्च का पाउडर डालना है। और थोड़ा सख्त, ये जो स्टफिंग है ये थोड़ा सख्त होता है, बस इसी तरीके से, जिस तरीके से हम लड्डू की मिक्सचर बनाते हैं नारियल का, उसी तरीके से हमें इसको बनाना है। और हमें यहाँ पर चाहिए चावल का आटा। और ये जो बैटर मैंने बनाया है, ये देखिए, ये थोड़ा मतलब बहुत ज़्यादा रनी नहीं है, इसी कंसिस्टेंसी में आपको चा, चाहिए होगी, क्योंकि अगर थोड़ा पतला हो जाएगा ये बैटर तो जो मोंडा पीठा हम बनाना चाहते हैं वो बनेगा नहीं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अभी इसमें थोड़ा हम नमक डालेंगे, स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे, बहुत कम इसमें नमक डालेंगे। और उसके बाद हम ये चावल का आटा उसमें डालेंगे। मैंने यहाँ पर आधा कप आटा लिया हुआ है चावल का आटा। जितना लगेगा हम उतना देंगे, क्योंकि हमें एक डो चाहिए जिस डो के अंदर हम इस स्टफिंग को भर सकें, बस उसी तरीके का एक डो चाहिए। और ये जो मंडा पीठा है ये 520 बनता है, मतलब जो रक्षाबंधन के दिन जब ये मंदिर में बनता है तो ये 520 बनता है। जो छोटे साइज़ का होता है वो 400 बनता है और बड़े साइज़ का 120 बनता है। तो टोटली 520 मंडा पीठा बनते हैं। अभी देखिए, मैंने पूरा जो डेढ़ कप चावल का आटा लिया था, मैंने पूरा इसको इस्तेमाल कर लिया है। देखिए उसका इस तरीके का एक हमें डो चाहिए, क्योंकि जब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे तो बाहर नहीं निकलना चाहिए। डेढ़ कप हमने उड़द दाल का पेस्ट लिया था और यहाँ पर चावल मैंने डाला है आधा कप। आधा कप चावल का आटा जो है ये बिल्कुल फाइन था, लेकिन अगर दरदरा आटा होगा तो थोड़ा कम लगेगा, लेकिन फाइन था तो थोड़ा ज़्यादा लगा। तो डेढ़ कप आटा गूंदने के बाद, डालने के बाद तो इसी तरीके का ये डो बन गया है। तो अभी हमें क्या करना है, इसको हमें डिवाइड कर लेना है चार हिस्सों में। लेकिन मैं एक ही शेप का बनाने की कोशिश कर रही हूँ, ताकि बोलना था इसलिए मैंने आपको बोल दिया कि किस तरीके से होता है। आप चाहें तो वो बड़ा और छोटा मिला के बना सकते हैं। और ये जो स्टफिंग है हम इसमें डालेंगे इसके अंदर और इसको बंद कर देंगे। आ, मैंने अपने चैनल पर बहुत सारे ऐसे रेसिपीज़ डाल रखी हैं Jagannath मंदिर की। आ, लोग जब देखते हैं तो कमेंट करते हैं क्या सच में इस तरीके की रेसिपी बनती है। देखिए ये सब जो है ना ऑथेंटिक ट्रेडिशनल रेसिपीज़ हैं उड़ीसा की। जैसा मैं हमेशा कहती हूँ कि घर में जो खाते हैं भगवान को देते हैं, लेकिन वो सब बंद हो गया है, लोगों को मिल नहीं रहा, इसलिए लोग जान नहीं पा रहे हैं उस चीज़ के बारे में। जब मैंने कदम्बो डाला था तो लोगों ने कहा कदम्बो पीठा के हमने बहुत पहले कभी सुनी नहीं नाम के कदम्बो चीज़ होती क्या है, तो वो पीठा था और इसी तरीके का ही पीठा कदम्बो था, इसी तरीके के उसको बनाते हैं, लेकिन उसके बाद उसको गुड़ के सिरप के साथ उसको पकाया जाता था। वो पीठा मैंने दिखाया था, लोग जानते नहीं थे तो शौक हो जाते हैं इस तरीके की चीज़ को देखकर।
तो अभी मैं क्या करती हूँ, एक एक बना के रख लेती हूँ। और घी मैंने ऑलरेडी चढ़ा दिया है, आप ट्राई करें इसको घी में फ्राई करने की। घी मैंने ऑलरेडी चढ़ा दिया है। तो ये हमारे चारों जो मंडा है वो बनके तैयार है और अभी हमें इसको फ्राई करना है। जैसा मैंने कहा घी में ही फ्राई करना है तो उसका एक ऑथेंटिक फ्लेवर आएगा। ऐसा नहीं है आप चाव तेल में भी उसको कर सकते हैं। तो ऑलरेडी मैंने घी गर्म होने के लिए रख दिया है, तो चलिए अभी हम इसको तलते हैं। तो अभी मैंने जैसा मैंने कहा कि मैंने घी गर्म होने के लिए रख दिया है, तो अभी हम क्या करेंगे, जो मोंडा हमने बनाया है उसको हम धीरे धीरे करके इस तेल में उसको फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम में रखने की ज़रूरत नहीं है, वरना ये ऊपर तो पक जाएगा, अंदर नहीं पकेगा। तो धीमी आंच पर हमें इसको पकाना है और ये जो चार हमने बनाए थे उसको अभी हम इसमें डाल देंगे। एक पीठा पकने के लिए कम से कम पाँच से सात मिनट लगते हैं। देखिए नॉर्मली जो उड़ीसा का मंडा पीठा होता है ना, उसका शेप भी यही होता है, सफ़ेद अंदर स्टफिंग होती है, लेकिन चावल को चावल के आटे से या फिर वो पेस्ट से बनता है। उसमें बीरी, जिसको को बीरी बोलते हैं उड़द दाल को उड़ीसा में, उसका इस्तेमाल नहीं होता। लेकिन बहुत सारे पीठा मैं दिखा चुकी हूँ अपने चैनल पर जगन्नाथ मंदिर में, जो उड़द दाल के पेस्ट से बनता है। जो बाकी उड़िया घर है वहाँ पर वो चावल के पेस्ट से बनता है, लेकिन मंदिर में वो उड़द दाल के पेस्ट से बनता है। तो ये भोग हो गया है संकुड़ी भोग। अगर ये चावल के आटे से, सिर्फ चावल के आटे से बनता तो ये निशंकुड़ी होता, लेकिन उसमें उड़द दाल है तो अब ये शंकुड़ी बन गया है। तो अभी इसको पकने के लिए सात से आठ मिनट लगेंगे और हमें इसको ऐसे नीचे से उसको ऊपर तेल भी डालना है। मैंने यहाँ पर बहुत कम घी दिया है, लेकिन इतने में हो जाएगा। आज हम बात करेंगे प्रभु श्री बलभद्र जी की, जो कि पुरी के अधीश्वर हैं। पुरी में जिन चीज़ों के सामने बड़ो लगता है, बड़ो दंड, बड़ो भोगो, सारी चीज़ें जिसके सामने भी बड़ो लगता है, उस बड़ो का मतलब होता है बलभद्र जी। लेकिन लोग सोचते हैं कि Jagannath जी के लिए बड़ो लगता है, लेकिन नहीं, बलभद्र जी के लिए बड़ो लगता है। और श्रावण की पूर्णिमा को उनका जन्म तिथि है और उड़ीसा के पूरे पूरे पल्ली में बलभद्र जयंती के हिसाब से, बलभद्र जन्म के हिसाब से इसको मनाया जाता है। शुरुआत होती है सबसे पहले भगवान जी को राखी पहनाई जाती है। विश्व की सबसे बड़ी राखी यहाँ पर मंदिर में लगता है। देवी सुभद्रा अपने दोनों भाइयों को राखी बांधती हैं और राखी के साथ साथ यहाँ पर एक माला भी भगवान जी को चढ़ाई जाती है। जो राखी है वो रेशम की सूत्र से बनाई जाती है और जो ये माला दी जाती है सुपारी की माला, अभी आप देख रहे हैं कि एक वृद्ध व्यक्ति हाथ में एक माला पकड़ के बैठा है, वही है सुपारी की माला।
रेशम की कपड़ों में उस सुपारी को बांधा जाता है। बहुत सारी सुपारियों को बांध के एक एक माला बनाई जाती है और वो माला भगवान जी को अर्पित किए जाते हैं। Jagannath जी को, बलभद्र जी को, देवी सुभद्रा जी को और प्रभु सुदर्शन जी को माला, सुपारी की माला अर्पण की जाती है राखी के साथ साथ। और देवी सुभद्रा जो जी हैं वो एक राखी भेजती हैं केंद्रपड़ा बलदेव जी मंदिर में, वहाँ पर भी तीन राखी जाती है। देवी सुभद्रा वहाँ पर राखी भेजती हैं। ये परंपरा है कि पूरी Jagannath मंदिर से राखी भेजी जाएगी, केंद्रापड़ा के जो बलदेव जी टेम्पल है वहाँ पर भेजी जाएगी। तो वो सारे प्रक्रिया जो होती है वो दिन में पूरी होने के बाद उसके बाद शाम को बलभद्र जयंती की जो शुरुआत होती है, जो भी प्रक्रियाएं होती हैं उसकी शुरुआत होती है। पुरी में श्री कृष्ण जन्माष्टमी जो है वो Jagannath मंदिर के अंदर मनाई जाती है, लेकिन बलभद्र जी का जो जन्मोत्सव है वो मंदिर के अंदर नहीं बनाई जाती। वो मार्कंडेय आश्रम के पास जो मार्कंडेय पुष्करिणी है उसी के पास मनाई जाती है, मार्कंडेय मंदिर के पास मनाई जाती है। और इसमें सबसे पहले जो सुदर्शन भगवान है, चक्रराज सुदर्शन है, वो मंदिर से बाहर निकलते हैं और ये स्वयंभू प्रतिमा है जो बाहर निकलते हैं। और उसके बाद वो मार्कंडेय आश्रम जाते हैं और उनके जाने के बाद ही बलभद्र जन्म की प्रक्रिया जो है वो शुरू होती है। आज्ञा मान लेकर प्रभु शाम को पहुंच जाते हैं मार्कंडेय आश्रम, जहां पर मार्कंडेय पुष्करिणी है। और वहां पर पहुंचने के बाद जो शुद्ध सुवार सेवायत होते हैं वो चिकनी मिट्टी से भगवान बलराम की एक मूर्ति बनाते हैं और उसी मूर्ति की ही वहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा होती है और उसके बाद पूजा होती है। वो कुछ अलग तरीके की मूर्ति होती है। छोटा सा बच्चा होता है, नन्ना मुन्ना बालक होता है, सर पे अनंतनाग और हाथ में हल मुशल लिए प्रभु श्री बलभद्र जी की मूर्ति होती है। छोटी सी मूर्ति पत्थर की एक चक्की के ऊपर उस मूर्ति को बनाया जाता है। ये देखिए, ये है वो मूर्ति बलदेव की जो उस दिन बनाई जाती है मार्कंडेय पुष्करिणी के किनारे। ये वो मूर्ति है, सर पे अनंतनाग है, अनंत वासुदेव है और हाथ में हल मुशल लेके काफ़ी सुंदर मूर्ति होती है। और उसके बाद उस मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जाती है। जैसे हर मूर्ति हो, मृण्मयी हो या प्रस्तर हो या फिर किसी और धातु से बनी हो, प्राण प्रतिष्ठा बिना उनकी पूजा नहीं हो सकती। तो पहले वो मूर्ति बनाते हैं और उसके बाद भगवान की प्राण प्रतिष्ठा होती है विधिवत। जो वहाँ पर पूजा पंडा होते हैं वो भगवान की प्राण प्रतिष्ठा करते हैं, शंख में जल देकर उनकी प्राण प्रतिष्ठा होती है। और प्राण प्रतिष्ठा होने के बाद उन्हें उपनयन अर्पण किए जाते हैं, उन्हें वस्त्र अर्पण किए जाते हैं, उन्हें पुष्प अर्पण किया जाता है। सारी चीज़ें एक के बाद एक प्रक्रिया के अनुसार उन्हें अर्पण किए जाते हैं, क्योंकि एक बार प्राण प्रतिष्ठा उनकी हो जाती है तो वो प्रभु बलराम ही होते हैं। तो इसलिए पूरा विधिवत के अनुसार उनकी पूजा की जाती है। सबसे पहले उन्हें वस्त्र अर्पण किए जाते हैं और उसके बाद उन्हें उपनयन अर्पण किए जाते हैं। अभी इस ये देखिए, ये उन्हें उपनयन अर्पण किया जा रहा है और उसके बाद उन्हें पुष्प अर्पण किए जाएंगे और उसके बाद उन्हें शीतल भोग अर्पण किया जाएगा। जो जन्म जातक कार्य होता है वो समाप्त होने के बाद उन्हें शीतल भोग अर्पण किया जाएगा, जिनमें फल होते हैं, पन्ना होता है और आटे और छेने से बनी हुई भोग होते हैं, लेकिन उड़द दाल की भोग उसमें नहीं होती। और उसके बाद होती है आरती, भोग के बाद होती है भगवान की आरती और वो करते हैं गजपति जी के जो प्रतिनिधि होते हैं मुदिरस्थ, वो करते हैं, क्योंकि गजपति जी उस दिन यहाँ पर प्रेजेंट नहीं होते तो उनके जो मुदिरस्थ होते हैं, उनके जो प्रतिनिधि होते हैं वो यहाँ पर आरती करते हैं। और आरती करने के बाद वहाँ पर भगवान जी का विसर्जन होता है, वो जो मूर्ति बनाई गई होती है उनका विसर्जन कर दिया जाता है। वही मार्कंडेय पुष्करिणी में ही इस मूर्ति का विसर्जन कर दिया जाता है। और मूर्ति के विसर्जन के बाद प्रभु श्री सुदर्शन की आरती होती है और उसके बाद वो श्री मंदिर में वापस प्रस्थान कर जाते हैं। तो ये थी प्रभु श्री बलभद्र जयंती जो Jagannath मंदिर में किस तरीके से मनाई जाती है उसकी छोटी सी वीडियो। और इस दिन पूरे उड़ीसा में जिनके घर में गाय होती है, बछड़ा होता है, तो जहाँ पर वो रहते हैं वहाँ पर दीवार पर गाय बछड़े की चित्र किए जाते हैं और गाय बछड़ों के गले में माला दी जाती है और उनकी पूजा की जाती है, उनको अच्छा अच्छा भोजन दिया जाता है, क्योंकि बलराम जी तो एक ग्वाले थे और बड़े भाई थे कृष्ण से, भगवान कृष्ण से वो बड़े थे, इसलिए उनके सम्मान में ये सब किया जाता है। तो ये थी बलभद्र जन्मोत्सव के ऊपर हमारी छोटी सी वीडियो। अभी देखिए एक साइड से पक चुका है, पाँच मिनट हो गए हैं, एक साइड से पक चुका है, इनफैक्ट दो साइड से पक चुका है और बाकी दो साइड उसका पकना बाकी है, तो दस मिनट के अंदर ये हो जाएंगे। अब ये देखिए मैंने उसको पलटा लिया है, ये देखिए इसी कलर का होता है या फिर उससे थोड़ा डार्क कलर का भी होता है। तो अब ये देखिए हमारा मंडा पीठा जो है वो बनके तैयार हो गया है, कलर भी उसका बहुत अच्छा आया है। तो अभी मैं इसको निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। जो आज का हमारा दूसरा भोग है कंद की खीर, हम वो बनाना शुरू करते हैं, जो केंदुझर के बलदेव जी मंदिर में लगता है और उनका बहुत ही प्रिय भोग है ये। तो कंद की खीर हम बनाना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले इसको हम निकाल लेते हैं। शकरकंद की खीर बनाने के लिए हमें जो जो सामग्री लगेगी, सबसे पहले हमने लिया है दूध। दूध को यहाँ पर हमने उबाल के रखा है। आधा लीटर दूध को मैंने यहाँ पर उबाल के 250 एम एल करके रखा है, एग्जैक्ट आधा मैंने कर लिया है और ये ठंडा हो चुका है, ठंडा दूध हमें चाहिए। और यहाँ पर मैं एक शकरकंदी का इस्तेमाल कर रही हूँ, बड़ा वाला। तो इसके लिए हमने आधा लीटर दूध लिया है। आप जितना क्वांटिटी बढ़ाएंगे उसी हिसाब से आप दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमें चाहिए होगी थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, क्योंकि मैं यहाँ पर बहुत कम बना रही हूँ। और इसमें खोया डलता है, लेकिन अभी मेरे पास खोया नहीं है तो मैं कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल करूँगी। और फ्लेवर के लिए आप उसमें कुछ भी डाल सकते हैं, तेज़पत्ता डाल सकते हैं, इलायची डाल सकते हैं। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं कंद की खीर।
तो मैंने यहाँ पर एक पैन चढ़ा दिया है और अब हम इसमें डालेंगे घी। याद करके घी आपको इसमें डालना है। मैं यहाँ पर एक चम्मच घी डाल रही हूँ। थोड़ा सा अभी डाल रही हूँ। इसमें हम ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा फ्राई करेंगे और उसके बाद हमें कंद को भी फ्राई करना है। तो घी हमारा गर्म हो चुका है। तो अभी हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे। मैं यहाँ पर काजू और बादाम का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। अब ये फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसको निकाल देती हूँ। तो वापस से मैंने पैन को गैस के ऊपर चढ़ा दिया है और अभी ये देखिए, ये है एक कप शकरकंद का ग्रेट करा हुआ शकरकंद। मतलब शकरकंद को मैंने ग्रेट कर लिया है। जितना पतला आप ग्रेट कर सकेंगे कीजिए, उतना जल्दी ही ये बनेगा। तो इसको उबालना नहीं है, याद करके इसको उबालना नहीं है, हमें उसको कद्दूकस करना है। मंदिर में क्या होता है ना, बहुत छोटे-छोटे पीसेस में इसको काट देते हैं तो वो भी बहुत जल्दी पक जाता है। शकरकंद वैसे भी बहुत जल्दी पक जाता है अगर अच्छी क्वालिटी का होता है तो। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको अच्छी तरीके से भुनेंगे जब तक कि ये पक ना जाए या फिर उसके पकने की एक अच्छी सी खुशबू हमें आने ना लगे। इसका जो कच्चापन है जब तक वो दूर नहीं हो जाता हमें तब तक इसको पकाना है। कंद जब पकना शुरू होगा तो शकरकंद है, हम तो इसको यहाँ पर कंद ही बोलते हैं उड़ीसा में, बंगाली में इसको कहते हैं रांगा आलू। तो जब रंगा आलू कंद या फिर शकरकंद जो पक, पकना शुरू होता है तो उसका कलर ऐसे चेंज हो जाता है और वो इकट्ठा होना शुरू होता है। इसलिए मैंने कहा ज़्यादा समय नहीं लगेगा पकने के लिए। अभी देखिए ये अच्छी तरीके से पक चुका है, ये देखिए। तो अभी हमें क्या करना है, जो दूध हमने लिया था उसको धीरे-धीरे करके हमें इसमें डालना है। ये देखिए, पहले हम आधा दूध इसमें डाल देते हैं और ये जो इकट्ठा हो गया है ये शकरकंद, उसको ऐसे खोल लेते हैं। उसके बाद हम बाकी का दूध डालेंगे, वरना गुठलियाँ रह जाएंगी। और अभी हम क्या करेंगे, पूरा का पूरा दूध इसमें दे देंगे। ये जो खीर है ट्रेडिशनली ये बहुत सारे मंदिर में बनता है। मैंने बहुत सारे मंदिर में देखा है। वहाँ पर जो सबसे पहले होता था ना, इसी तरीके का खीर बना के मंदिर में देते थे। बलदेव जी का टेम्पल भी है, बहुत पुराना मंदिर है और वहाँ पर इस तरीके की खीर, जब मैंने पता किया तो मुझे पता चला कि बहुत सारे मंदिर में शकरकंद की खीर तो दी जाती थी, पंपकिन की मतलब कद्दू की खीर दी जाती थी। एक रेसिपी मैंने मंदिर से लिया है कद्दू और मूंग दाल का।
अगर मैं बना सकती हूँ तो उसको मैं राधाष्टमी के जो हमारा एपिसोड आएगा राधाष्टमी पर मैं उसको बनाने की कोशिश करूँगी। अभी मैं इसमें दो इलायची दूँगी। वैसे तो बलदेव जी के मंदिर में भी इलायची का इस्तेमाल नहीं होता था पहले, अभी शायद होना शुरू हुआ है क्योंकि Jagannath मंदिर में जिस प्रोसेस से बनता है, जो भी उनका प्रोसेस मंदिर का होता है वो ही केंदुझर के जो बलदेव जी मंदिर है वहाँ का प्रोसेस होता है। अभी हमें धीमी आंच पर उसको पकने देना है। और जो शकरकंद मैं यूज़ कर रही हूँ ये थोड़ा ज़्यादा मीठा है तो उसी हिसाब से हमें शक्कर शायद नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप जो शकरकंद यूज़ कर रहे हैं अगर थोड़ा कम मीठा है तो आप उसमें थोड़ा चीनी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि मुझे इसमें कंडेंस मिल्क भी ऐड करना है तो मैं इसमें चीनी नहीं डालूंगी। और फ्लेवर के लिए आप इसमें साफरन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बड़ा अच्छा आएगा। लेकिन Jagannath बलदेव जी के मंदिर में साफरन का इस्तेमाल नहीं होता, क्योंकि वो भी नीलाद्री महोदय जो प्रोसेस है Jagannath मंदिर के सारे पूजा पर्व क्रियाकर्म का, तो उसी हिसाब से वो भी चलते हैं। अभी देखिए मैं आपको पूरे दस मिनट के बाद दिखा रही हूँ, ये पूरा धीमा आंच पर है। और ये देखिए इस तरीके से शकरकंद और जो दूध है अच्छे तरीके से ब्लेंड हो चुका है। अगर आप शकरकंद को बॉयल करके उसको फिर घी में आ, मतलब भून के फिर उसको दूध में डालेंगे, हो सकता है कि दूध और शकरकंद पूरी तरीके से मिल जाए, लेकिन उस तरीके की शकरकंद की खीर नहीं बनती। शकरकंद की खीर को या तो आप बड़े-बड़े पीसेस में काट के उसको भून के डालना पड़ेगा, वो दूध में पकेगा, या फिर ग्रेट करके डालना पड़ेगा। ये बहुत ज़्यादा मीठा कंद है, मैंने चखा था इसको, तो इसमें मैं बिल्कुल भी शक्कर नहीं डालूंगी क्योंकि कंडेंस मिल्क मुझे डालना है। अगर मैं खोया डालती तो मैं शक्कर ज़रूर डालती, क्योंकि कंडेंस मिल्क मीठा है तो मैं नहीं डाल रही हूँ। तो जो ड्राई फ्रूट्स हमने भून के रखा था थोड़ा सा, उसको भी हम इसमें डाल देंगे। मैंने बहुत ही कम ड्राई फ्रूट्स भून के रखा था क्योंकि आप देख रहे हैं मैंने सिर्फ एक ही शकरकंद यूज़ किया है। तो अभी हम इसमें डालेंगे कंडेंस मिल्क। तो अभी मैं इसमें डाल रही हूँ आधे कप से भी थोड़ा कम कंडेंस मिल्क मैं इसमें डाल रही हूँ। नॉर्मली इसमें खोया जाता है, लेकिन अभी मेरे पास खोया अवेलेबल नहीं है तो इसमें कंडेंस मिल्क डाल रही हूँ। अगर आपके पास खोया है तो आप कंडेंस मिल्क को छोड़ के खोया ही डालें। अब इसमें लग गया है थोड़ा, तो अभी इसको डाल के हमें एक दो मिनट तक उसको मिलाना है। तो अभी देखिए कंडेंस मिल्क डाले हुए दो तीन मिनट हो गए हैं। तो अभी मैं गैस को ऑफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि हमारी जो शकरकंद की खीर हमने बनाई थी ये बनके अभी तैयार है। तो दोनों भोग जो हमने श्री बलदेव जी के लिए बनाया था, दोनों ही भोग हमारे बनके तैयार हैं। तो चलिए दोनों को एक साथ लगाते हैं।
तो ये देखिए, ये है हमारी बलराम जयंती की आज की भोग। ये है मंडा पीठा जो जगन्नाथ मंदिर में बनता है, जगन्नाथ मंदिर का मंडा पीठा। और ये केंदुझर बलदेव जी टेम्पल का कंद की खीर, शकरकंद की खीर। आई होप ये दोनों भोग की रेसिपी आपको अच्छी लगी हैगी। ये ऑथेंटिक ट्रेडिशनल भोग की रेसिपी है। तो आज के लिए इतना ही। हमारे नेक्स्ट एपिसोड में हम किसी और मंदिर की रेसिपी आपके लिए लेकर आएंगे और जो जन्माष्टमी स्पेशल भोग की रेसिपी होगी। तो आज के लिए इतना ही, रहते हैं। जय Jagannath, जय माँ काली, राधे कृष्ण।